आ गई, आ गई, आ गई, बहाली आ गई। भाजपा की प्राइवेट रेल की बहाली आ गई। एक तिहाई वेतन पर दुगना काम करो, ना नुकुर करना हो तो लात खाकर बाहर जाओ। कमाना भाजपा की मजबूरी है, आरक्षण मिटाना भी तो जरूरी है। ये RJD का ट्वीट है। ट्वीट इसलिए आया है कि रेलवे का निजीकरण जो हुआ है तो पहली बार निजी वाली वैकेंसी भी आ गई है और इसमें कई पदों पर बहाली निकाली गई है। इसे लेकर RJD ने ट्वीट किया है। विज्ञापन आप नहीं देखे तो आठ तारीख के अखबार में आप देख लीजिए। विज्ञापन में कई पद हैं जिसके लिए वैकेंसी आई है। और वैकेंसी के बारे में बता दें कि इसमें कनिष्ठ सहायक, नियंत्रक, booking clerk, gateman, canteen supervisor, चपरासी, केबिनमैन, वेल्डर, इन सब प-, इन सब पदों पर बहाली आई है, जिसमें वेतन भी पहले की तरह नहीं है। जिस तरह के वेतन सेंट्रल गवर्नमेंट रेलवे में देती थी उस तरह की का वेतन भी नहीं है। और जिस तरह का मान सम्मान होता था कि फलना बाबू के लड़का सरकारी नौकरी करते हैं, फलना बाबू की बेटी भी सरकारी नौकरी करते हैं, रेलवे में नौकरी करते हैं, इसी पर तंज कसा है। RJD के एक नेता हमारे साथ हैं, Uday Narayan Choudhary,
जो देश की सबसे बड़ी संस्था, देश ही नहीं दुनिया की सबसे बड़ी संस्था, सार्वजनिक उपक्रम जो है वो था भारतीय रेल।
जो सबसे ज़्यादा नौकरी दे।
सबसे ज़्यादा नौकरी, इतना बड़ा एम्प्लॉयर हमारे देश में कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन नहीं जितना बड़ा रेलवे एम्प्लॉयर था।
हम्म,
और रेलवे के बारे में ये भी कहा जाता है कि रेलवे की कमाई इतनी होती कि अगर ठीक से उसको कंट्रोल किया जाए तो उसका रेलवे का पटरी सोने का पटरी हो जाएगा, चांदी का हो जाएगा, ये कहा जाता।
हम्म, चांदी का,
तो जब से मोदी जी आए हुकूमत में, तब से ही लगे हैं कि कैसे रेलवे का निजीकरण किया जाए। पहले तो इन्होंने बुलेट ट्रेन दिखाया लोगों को
हाँ,
कि बुलेट ट्रेन चलेगी, और उस बुलेट ट्रेन चलने वाले में कौन पैसेंजर होंगे भाई?
चल भी नहीं किया तो उसकी बात ही छोड़।
ये आज चला भी नहीं दोनों। ये तो इवेंट बनाते हैं, झूठ बोलने में ये लोग मास्टर हैं,
हाँ।
एकदम डिलीट किए हुए डिग्री हैं।
नहीं, एगो सवाल सवाल पूछते हैं, जैसे लॉकडाउन में नहीं एगो ट्रेन में भटक गई थी, एगो ने कई गो, हाँ हाँ सु, सुनिए ना, तो वह में जब सरकारी कर्मचारी रेल को एने उन्हें लेके चल जाते थे तब तो प्राइवेटे बहाल हो रहे।
वो तो एक दिन भटका। हाँ देखिए, वो भी एक बड़ा बड़ा फंडा था।
हाँ
जाना है पटना सिवान तो चल गया राउरकेला, उड़ीसा, वो उड़ीसा में है राउरकेला।
हाँ हाँ, उड़ीसा, हाँ हाँ
जाना है कहाँ भाई? तो मुजफ्फरपुर, तो चल गया टाटा।
हाँ
तो डाइवर्सन, अब पहुंचना है दो दिन में तो पहुंच रहा है एक सप्ताह में।
हाँ।
यह है कमाल रेलवे का था। और यह सब इसलिए किया गया कि लोगों को इसका मजाक उड़ा करके समझाया जाए और कहा जाए कि निजी क्षेत्र में जाने से अब बढ़िया हो जाएगा, ठीक हो जाएगा।
हाँ।
मूल बात यह था।
नहीं, सवाल
रेलवे का हम वहाँ रहे हैं, आपको बहुत बड़ा वैकेंसी निकला था अभी एक साल पहले।
हम्म।
उस वैकेंसी में जितने जवान लोग थे, बेरोजगार लोग थे, करोड़ों लोग चुनाव के पहले, उस सब लोगों ने फॉर्म भरा देश भर में, और उससे करोड़ों रुपया रेलवे के पास जमा हुआ।
हम्म। हम्म।
वो जो फॉर्म भरा, करोड़ों रुपया जमा हुआ, उसके बारे में कोई अता पता नहीं।
परीक्षा फीस,
परीक्षा फीस, हाँ, फॉर्म भरने का फीस होता है, वो सब ड्राफ्ट से जमा किया गया, कहीं ड्राफ्ट से है,
हम्म हम्म। पहले सर एस सी एस टी के तो पैसा नहीं लगता था फार्म में, अब भाड़वो मिलता था, मतलब पास भी मिलता था।
लेकिन अब तो लगता है, हाँ, उस अब पास को भी खत्म कर दिया अब, और बहुत लिमिटेड कर दिया था।
हाँ।
तो अब वो तो कर करवे किया, तो करोड़ों रुपया पहले बेरोजगारों का हड़पा रेलवे में नौकरी देने के माध्यम से, और अब रेलवे के 109 रूट को इन लोगों ने निजीकरण कर दिया।
हाँ। हाँ।
जितना बढ़िया बढ़िया रूट था, आ स्टेशन बिक रहा है, रेलवे स्टेशन बिक रहा है, देख ही रहे हैं।
स्टेशनों बिक रहा है।
बाकी चीज तो बिका से बिकवे किया, स्टेशन ट्रेन सब बिक रहा है। और अब जो ये बहाली निकाला गया है, फिर बेरोजगार को एक नया झुंझुना दिखा दिया कि भाई हम बहाली कर रहे हैं।
अच्छा सर, एगो चीज़ पूछ रहे हैं, माने लॉकडाउन में सरकारी नौकरी तो नहीं गई किसी की, प्राइवेट वाला तो करोड़ों लोगों की नौकरी चल गई, अब प्राइवेट बहाली हो रही रेलवे में, तो संकट के समय तो ये सब की नौकरी भी चली जाएगी।
नौकरी रहवे नहीं करेगी तो जाने का सवाल कहाँ। ये बताइए, आपने ठीक कहा, एक भी जितने भी प्राइवेट नौकरी करने वाले लोग थे फैक्ट्री में, इधर उधर जहाँ कहीं भी, सब तो बेरोजगार हो गए।
हम्म,
चार महीना से वेतन कहाँ मिला उनको?
हम्म,
सब भूखे मर रहे हैं, सब घर लौट के आ गए।
हम्म,
और अब घर में भी कहे कि हम सबकी व्यवस्था करेंगे, Bihar की सरकार ने कहा डबल इंजन वाली, अब वो सब लोग फिर वापस भी जा रहा है।
हम्म,
दूसरे पंजाब से, हरियाणा से, सब जगह से बस आ रही है, बस पर बैठा के लोगों को ले जा रहा है, सरकार टुकुर टुकुर देख रही है।
हम्म, हम्म।
और ये जो निजीकरण हुआ है, इसका भी पहले ये बात जान लीजिए, Bihar की और देश की आम जनता को बताना चाहते हैं, ये जो निजीकरण हुआ है मात्र दलित पिछड़े आदिवासियों को नौकरी से बाहर करने के लिए हुआ है कि वो आएगा ही नहीं, आरक्षण समाप्त, नहीं मिलेगा।
लेकिन आरक्षण नहीं मिलेगा,
और जो आएगा भी, अगर मिलना है उसको चालीस हजार वेतन, तो मिलेगा आठ हजार, छह हजार वेतन मिलेगा।
हाँ। अब तो दहेजो कम जाएगा जो रेलवे वाला नौकरियाँ नहीं।
माने <laughs> दहेज।
बल बल लड़का रेलवे में है।
अब वो सब गेलै, अब कहाँ से लड़का लड़की के जो होवे ला हली से हो गई। अब सब एके झाड़ू से सबके बाहर देते, चाहे एम ए बी ए पास हो, डिलीट हो, चाहे आई ए एस के तैयारी कर रहा हो या पियून चपरासी का तैयारी कर रहा हो।
आईएएस भी तो हो ही ना गया प्राइवेट सेक्टर से,
अब आई ए एस क्या बात करते भाई, ज्वाइंट सेक्रेटरी हो गई सब, प्राइवेट वाला सब हो गए, बिना पढ़ले लिखले।
सेक्रेटरी प्राइवेट वाला।
बड़ा बाबू के बेटा है, पैसा वाला के बेटा है तो हो गई, ऊंचा जात के भाई तो हो गई, ओकरा में कोई दलित के होली है, कोई पिछड़ा के होली है।
तो ये रेलवे का पूरा मामला है सर। और Lalu Yadav रेल मंत्री थे और रेलवे को फायदा पहुंचाए थे। तो
देखिए, जब Lalu Yadav रेल मंत्री थे तो पहला काम कि कितना फैक्ट्री Bihar में चलाए, रेलवे का रेल चक्का कारखाना छपरा हाजीपुर, इधर से जाइए तो पहले वही रेल चक्का कारखाना मिलेगा।
रेलवे रेल चक्का कारखाना छप छपरा में। हाँ हाँ
सहरसा में, छपरा में, ये सब Lalu Yadav का देन है।
हाँ। तो कहता है रेल लालू जी तो एक फैक्ट्री नहीं लगाए।
अब एक नहीं,
तो देखिए छप ऐसे इधर छपरा जाते हैं तो को मिलता है रेलवे चक्का वाला कारखाना, अब पूरे देश में चक्का जाता हो।
अच्छा अच्छा, तो ये अच्छा ये बताइए हमको कि कुछ, कुछ लोग ऐसा ना होता है, कुछ ऐसा पक्ष नहीं है जिसको दिन में दिखाई नहीं देता है,
हाँ उल्लू।
दिन में दिखाई नहीं देता है।
हाँ।
तब वैसे ही कुछ लोग हैं जिनको दिखाई नहीं दे रहा है कि Lalu Yadav क्या किया। Lalu Yadav को तो ये लोग देखता है कि Lalu Yadav एकमात्र व्यक्ति अभी है देश में नेता, उसका पास्ट ट्रैक देख लीजिए, जो मनुवादियों से लड़ रहा, जो अभी तक घुटना नहीं टेका। नतीजा हुआ कि Lalu Yadav को जेल में। अब पूरे खानदान पर जितना Lalu Yadav की तो स्थिति ये है, लालू जी के परिवार का, कि Bihar का विपक्षी जब तक लालू जी का नाम नहीं लेगा तब तक वो खाने नहीं पचता है। सुबह उठते लालू, शाम को लालू, लालू के गाली देना है, लालू के नाम पर गाली देना है, राजद को देना है। इसलिए कि सबसे दर्द ज़्यादा इसलिए है कि यही है जिससे उसको भय है, इस हुकूमत को भय Lalu Yadav के नीति से है। Lalu Yadav ने क्या नीति अपनाया? सबसे पहला यहाँ के गरीब किसान जो मजदूर थे उनको संगठित करने का काम किया, बेजुबानों को जुबान दिया और लड़ने के लिए उसको सिखा दिया। वो आगे बढ़ करके लड़ने को तैयार हुआ। इससे मनुवादियों को दिक्कत हो रही है। वो कंप्लीट निजीकरण उसका किया गया है, एक भी दलित पिछड़े का नहीं होगा। जिस, जिस नौकरी में, जिस सेवा में चालीस हजार रुपया वेतन मिलता उसको आठ हजार दस हजार पर लेगा।
अच्छा यूपीएससी में तो घोटाला कर गया।
जो छः घंटा जो छः घंटा आठ घंटा का सेवा वहाँ देता था अब उससे चौदह घंटा बारह घंटा सेवा लिया जाएगा। अब तो अट्ठारह घंटा तक भी हो गया है।
ओटी में पैसा मिलता था पहले
कारखाने हाँ ओटी ओवर टाइम का पैसा मिलता है। अब कहाँ, वो तो खत्म, वो तो कानून सरकार बना दिया ना, बारह घंटा का कानून हो गया।
बारह घंटा।
और कार वो जो रेलवे मजदूर का जो कानून था वो कानून को समाप्त कर दिया, श्रमिक अधिनियम को नया श्रमिक अधिनियम बना दिया। आप उस पर कोई केस भी नहीं कर सकते हैं, बोल भी नहीं सकते हैं, और उसी से सब गाइड होगा। ये तो बहुत ही चालाक।
माने अभी तो रेलवे में प्राइवेट वैकेंसी शुरू है, आईएएस ज्वाइंट सेक्रेटरी भी प्राइवेट वाले आ गए हैं, माने सरकारी वाला क्या होगा फिर?
सरकारी वाला झाल बजावेंगे, कोई सरकारी वैकेंसी नहीं।
अब सरकारी वैकेंसी तो सब
अब सरकारी वैकेंसी कहाँ, अब तो देश बेच दिया, अब अलग अलग राज बेचा जाएगा, क्या क्या होगा अभी देखते रहिए। अब कुछ नहीं है भाई, ये देखिए राम मंदिर का नाम लीजिए, ताली बजाइए, भजन कीर्तन कीजिए, पेट भर जाएगा, नौकरी हो जाएगा, सब हो जाएगा, करोड़ों भाग जाएगा।
अच्छा नहीं, हम एक ही एक, हाँ तो बहुत शादी ब्याह के लिए घर की लड़की लोग के लिए खोजते थे रेलवे वाला लड़का, अब खोजिए रेलवे वाला लड़का। हाँ अब प्राइवेट हो गया, रेलवे में भी प्राइवेट वाला सब नज़र आएगा, चपरासी से लेके किरानी और फलना फलना। तो कहिएगा कि अब तो रेलवे वाला भी प्राइवेट हो गया, तो कहाँ से आपको भी रेलवे में नौकरी करने की बहुत चाहत थी, तैयारी भी करते थे, तो करिए जाइए। अब प्राइवेट नौकरी होगी रेलवे में, रेलवे ही नहीं हर सेक्टर में, क्योंकि मोदी जी कहवे किए थे कि हम दो करोड़ लोगों को रोज़गार देंगे, कई करोड़ का छीन लिए हैं और बेरोजगार बना रहे हैं लोगों को। जहाँ सरकारी नौकरी लगनी चाहिए पचास हज़ार तनख्वाह वाली, वहाँ पंद्रह हज़ार मिलेगा। मोदी मोदी करते रहिए, इन्होंने भी कह दिया कुछ नहीं हो सकता। करते रहिए, धर्म के नाम पर वोट देते रहिए और इसी तरह पूरे देश को बेच दीजिए। धर्म के नाम पर अंधा हो गए हैं आप लोग और अंधेपन में देश को ख़त्म कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं बीजेपी के वोट देके, मोदी के नाम पे वोट देके। अगर मेरी बात बुरी लगी होगी तो माफ़ कीजिए, लेकिन सच्चाई यही है। और आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे पे, प्रतिक्रिया अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इनके जो विचार थे उस पर भी आपकी क्या राय है वो भी ज़रूर लिखें। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो शेयर कीजिए, फेसबुक पेज को लाइक फॉलो ज़रूर कीजिए और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए। जय भीम, जय भारत, फिर मिलेंगे।